इसके अलावा इस वीडियो के एंड में मैं आपको एक टिप शेयर करूंगा, इसे फॉलो करके आपका पुदीना का पौधा जल्दी बुशी बनेगा और आपका पॉट जल्दी भर जाएगा। सब्सक्राइब कीजिए रूप गार्डनिंग चैनल को और बेल नोटिफिकेशन ऑन कीजिए हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। पुदीना एक ऐसा पौधा है जो अपने गार्डन में होना ही चाहिए। पुदीना प्लांट के कितने सारे फायदे हैं ये तो आपको पता ही होगा। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे आप पुदीना को किस तरीके से कटिंग से उगा सकते हैं। Hello Friends, मेरा नाम है शुरुजीत और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल रूप गार्डनिंग। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पुदीना को कटिंग से ग्रो करना बहुत ही आसान होता है। सबसे पहले आप कुछ इस तरीके का ब्रांच ले लीजिए। इस तरीके का ब्रांच बहुत ही आसानी से आपको मार्केट से मिल जाएगा। इसके बाद हम एक पॉट लेंगे। यहाँ पर मैंने प्लास्टिक का एक छोटा सा पॉट लिया है और इसके नीचे मैंने दो ड्रेनेज होल बना लिया है। आप कोई भी पॉट यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसके नीचे ड्रेनेज होल होना चाहिए। अब हम इन ड्रेनेज होल के ऊपर पॉट का दो टूटा हुआ टुकड़ा रख देंगे। इससे हमारा एक अच्छा ड्रेनेज सिस्टम तैयार हो जाएगा। अब हम इसमें अपना पॉटिंग मिक्स डालते हैं। पॉटिंग मिक्स में मैंने कोकोपीट का इस्तेमाल किया है। कोकोपीट पुदीना का कटिंग ग्रो करने के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अगर आपके पास कोकोपीट नहीं है और आप खरीदना चाहते हैं तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में अमेज़ॉन का लिंक दिया है, आप वहां से खरीद सकते हैं। अब हम इसमें अच्छी तरीके से कोकोपीट डाल लेते हैं। कोकोपीट का अगर कोई बड़ा टुकड़ा होगा तो हम इसे तोड़ देंगे और इसे बारीक कटा हुआ कोकोपीट को ही इसके अंदर डालेंगे। कोकोपीट में हम हाथों से थोड़ा-थोड़ा प्रेशर देंगे जिससे कि एयर पॉकेट्स ख़त्म हो जाएगा। इस तरीके से मैं पूरे पॉट में अच्छी तरीके से कोकोपीट भर लूँगा। अब हम इसमें अच्छी तरीके से पानी देंगे और पूरे कोकोपीट को गीला कर देंगे। कोकोपीट अपने अंदर बहुत दिनों तक पानी एब्जॉर्ब करके रखता है, इसीलिए आपको बार-बार पानी डालने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। आपको बस एक बार ही इसके अंदर भरपूर पानी देना है जिससे कि अपना कटिंग अच्छी तरीके से ग्रो हो जाएगा।
यहाँ पर आप देख सकते हैं अपना पॉट का नीचे से पानी बह के बाहर आ रहा है। इसका मतलब पूरा कोकोपीट गीला हो गया है। अब हम एक एक पुदीना का ब्रांच लेंगे और इसको इस कोकोपीट के अंदर कुछ इस तरीके से डाल देंगे। यहाँ पर हम रूटिंग हार्मोन का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं क्योंकि पुदीना के लिए रूटिंग हार्मोन का ज़रूरत नहीं होता। अगर आपके पास रूटिंग हार्मोन है और आप यूज़ करना चाहते हैं तो यूज़ कर सकते हैं, इससे पुदीना का रूट्स और भी जल्दी आएंगे। लेकिन बहुत लोगों के पास रूटिंग हार्मोन नहीं होता, इसीलिए मैं रूटिंग हार्मोन के बिना ही दिखा रहा हूँ। इस तरीके से मैं अपने सभी पुदीना के कटिंग को इसके अंदर डाल लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी का शावर करेंगे और पौधे को गीला कर देंगे। इसके बाद आपको इसमें पानी नहीं डालना, क्योंकि हमने कोकोपीट का इस्तेमाल किया है और कोकोपीट का इस्तेमाल करने से पौधे में बार-बार पानी डालने का ज़रूरत नहीं पड़ता। मैंने गलती से बहुत बार पानी डाल दिया था, इसीलिए मेरे कुछ कटिंग सर्वाइव नहीं कर पाए। इसीलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि आप बार-बार इसमें पानी ना डालिए। एक बार पानी डालने से ही आपका कटिंग सक्सेसफुली ग्रो हो जाएगा। 10 दिन के बाद आप देख सकते हैं अपने कटिंग सक्सेसफुली ग्रो हो चुके हैं। यहाँ पर मैं आपको कुछ पौधे निकाल के दिखाता हूँ कि उनके अंदर किस तरीके से रूट्स आ गए हैं। जैसे कि मैंने पहले भी कहा था कि मैंने बहुत ही ज़्यादा पानी का इस्तेमाल किया, हर रोज़ इसमें पानी का स्प्रे किया, इसीलिए मेरे पौधे का हालत कुछ इस तरीके का हो गया है। इसीलिए आप इसमें बार-बार पानी ना डालिए। लेकिन मेरे सभी कटिंग सक्सेसफुली ग्रो हो गए हैं। इनके नीचे कितनी अच्छी तरीके से रूट्स आ गए हैं ये तो आप देख ही रहे होंगे। अब हम इनको निकाल लेते हैं, उसके बाद हम इनको ग्रो करेंगे। पुदीने को ग्रो करने के लिए मैंने यहाँ पर एक ऑयल ड्रम का आधा हिस्सा लिया है। पुदीना को ऐसा पॉट चाहिए जो बड़ा हो लेकिन कम गहरा हो, इसीलिए मैंने ये पॉट लिया है। पॉट के नीचे मैंने 4 ड्रेनेज होल बना लिया है। इन ड्रेनेज होल के ऊपर मैं 4 पॉट का टुकड़ा रख दूंगा। इसके ऊपर हम सैंड का एक लेयर दे देंगे, इससे कि हमारा एक अच्छा ड्रेनेज सिस्टम तैयार हो जाएगा, जिससे कि पुदीना के रूट्स मिट्टी के अंदर पानी जमने की वजह से गलेंगे नहीं और अपना पौधा अच्छी तरीके से ग्रोथ कर सकेगा।
अब हम अपने पॉट में अपना पॉटिंग मिक्स डालते हैं। यहाँ पर मैंने जो पॉटिंग मिक्स यूज़ किया है इसमें एक हिस्सा गार्डन सॉइल, एक हिस्सा कोकोपीट और एक हिस्सा कंपोस्ट है। आप कोई भी कंपोस्ट यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि वर्मी कंपोस्ट, काउडंग कंपोस्ट या फिर ऑर्गेनिक कंपोस्ट या फिर पत्तियों का खाद। कोई भी कंपोस्ट मिला के आप ये पॉटिंग मिक्स यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने ऑर्गेनिक कंपोस्ट यूज़ किया है और ऑर्गेनिक कंपोस्ट में एक्स्ट्रा नीम केक ऐड होता है, इसीलिए मुझे एक्स्ट्रा ऐड करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। अगर आप वर्मी कंपोस्ट या फिर काउडंग कंपोस्ट यूज़ कर रहे हैं तो आप इस पॉटिंग मिक्स में डेढ़ से दो चम्मच नीम का पाउडर यानी नीम खली मिला दे और अपना पॉटिंग मिक्स तैयार कर ले। अब मैं अपना पॉटिंग मिक्स इस पॉट में अच्छी तरीके से भर लेता हूँ। अब हम इस पॉट में पौधे को लगा देते हैं। एक छेद करके इसके अंदर पौधे का जो रूट्स है उसको डाल दूंगा। उसके बाद मिट्टी में थोड़ा सा प्रेशर दूंगा जिससे कि पौधा सेट हो जाएगा। इस तरीके से मैं अपने सभी पौधे को लगा लेता हूँ। आप चाहे पुदीना के पौधे घने करके भी लगा सकते हैं और बीच में थोड़ा बहुत जगह रख के भी लगा सकते हैं। अगर आप घने करके लगाएंगे तो आपका अगर एक दो पौधा मर भी गया फिर भी आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसीलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा पौधे एक पॉट में लगाइए, इससे आपका पॉट जल्दी भरेगा और बहुत सारे पुदीने के पत्ते आप ले सकेंगे। इसके अलावा इस वीडियो के एंड में मैं आपको एक टिप शेयर करूंगा, इसे फॉलो करके आपका पुदीना का पौधा जल्दी बुशी बनेगा और आपका पॉट जल्दी भर जाएगा। अब हम इसमें अच्छी तरीके से भरपूर पानी देंगे और पूरे मिट्टी को गीला कर देंगे। कोई भी पौधा आप लगाइए उसके बाद इसमें भरपूर पानी देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, इसीलिए हम इसमें भरपूर पानी देंगे और पूरे मिट्टी को गीला कर देंगे। अब दो से तीन दिन के लिए हम इनको सेमी शेड जगह पर रख देंगे जब तक इनकी नई ग्रोथ शुरू नहीं हो जाता। इसके बाद हम इनको फुल सनलाइट में रखेंगे जिससे कि ये बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रोथ करेगा। डेढ़ महीने के बाद आप रिजल्ट देख सकते हैं अपने पौधे में पुदीना कितनी अच्छी तरीके से फैल गया है और पौधा कितनी अच्छी तरीके से बुशी बन गया है। लेकिन मैंने इनको विंटर शुरू होने से पहले ग्रो किया था, इसीलिए इनकी ग्रोथ उतनी अच्छी नहीं हुई, क्योंकि पुदीना को ग्रो करने का बेस्ट टाइम होता है स्प्रिंग या फिर समर।
इसीलिए अगर आप बेस्ट रिजल्ट चाहते हैं तो फिर इन पौधे को स्प्रिंग या फिर समर के टाइम पे ग्रो कीजिए, इससे आपका रिजल्ट और भी अच्छा मिलेगा। अब मैं आपको बताता हूँ पुदीना को बुशी बनाने का एक लाजवाब तरीका। पुदीना के जो लंबे लंबे ब्रांच निकलेंगे आपके पौधे में, उनको आप मिट्टी के साथ चिपका दीजिए। मैंने यहाँ पर एक लोहे का तार का यूज़ किया। इसको मैं मिट्टी के अंदर डाल के जो पुदीना का ब्रांच है उसको मिट्टी के साथ फिक्स कर दूंगा। इससे पुदीना के ब्रांच से बहुत सारे रूट्स निकलेंगे और हर एक नॉट एरिया यानी जहाँ से पत्ते निकलते हैं वहाँ से नए नए ब्रांच निकलेंगे और आपका पौधा जल्दी बुशी बनेगा। अब हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं फर्टिलाइज़र यानी खाद के बारे में। मैंने अपने पुदीने के पौधे में कोई भी केमिकल फर्टिलाइज़र का यूज़ नहीं किया। इस पे मैंने ओनली लिक्विड फर्टिलाइज़र का यूज़ किया जो मैं घर पर बनाता हूँ। इन सभी लिक्विड फर्टिलाइज़र के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में मैंने लिंक दिया है, आप वहाँ पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं। यही था आज का वीडियो पुदीने को आप कटिंग से किस तरीके से उगा सकते हैं इसके बारे में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए। Thank you, happy gardening.